मेनीक्योर की परिभाषा। मेनीक्योर यह शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है। मैनी का अर्थ है हाथ तथा क्योर का अर्थ है देखभाल करना। मेनीक्योर का अर्थ होता है अपने हाथों की संपूर्ण देखभाल करना। हाथों की ठीक तरह से देखभाल करना औजारों से द्वारा जैसे नेल कटर, क्यूटिकल कटर और पुशर क्लीनर आदि से संपूर्ण सफाई करना मेनीक्योर कहलाता है। मेनीक्योर द्वारा हाथ सुंदर और बाहें सुडौल रहती हैं। सप्ताह में एक बार मेनीक्योर करना उचित है। मेनीक्योर की आवश्यक सामग्री। Things required for manicure: two bowls ammonia, cotton, towel, manicure cream, Dettol, manicure shampoo, acetone, nail polish remover. Manicure set: cuticle cutter, pusher, cleanser, under dust nail cleanser, wooden scraper, pumice stone, steel scraper, scrub, apricot fruit cream, nail buffer. Manicure करने की विधि। मेनीक्योर दो प्रकार से शुरू किया जाता है। सबसे पहले आप क्लाइंट के नेल्स देखें। यदि नेल्स हार्ड हैं तो पहले हाथों को शैम्पू बेस में डुबो कर रखें, फिर जब कुछ वे सॉफ्ट हो जाएंगे तो उन्हें काटें या फिर फाइल करें। दूसरा, यदि क्लाइंट के नेल्स सॉफ्ट हैं तो उन्हें काट कर फाइल करेंगे और बाद में वार्म वाटर में 10 मिनट के लिए डिप करेंगे। मेनीक्योर करने का step one, removal of old nail polish, यानी नाखूनों पर लगी नेल पॉलिश को कॉटन में एसीटोन लगाकर अच्छी तरह से साफ करें। Step two, cut and file the nails. Nails को नेल फाइलर से फाइल करें और ठीक से क्लाइंट की इच्छा अनुसार नेल्स की शेप बना दें। Step three, dip hands in warm soapy water. सामान्य गर्म पानी में शैम्पू, एक चम्मच हाइड्रोजन तथा तीन से चार ड्रॉप अमोनिया की, फिर आठ से दस ड्रॉप डिटॉल की डालें। फिर दस से पंद्रह मिनट के लिए हाथों को गर्म पानी में डिप करें। हाथों को डिप करके नेल्स के टिप्स को ब्रश से हल्के हाथों से रगड़कर साफ करें। Step four, dry the hands. हाथों को टॉवल में हल्का हल्का पोंछ लें, फिर प्यूमिक स्टोन की सहायता से गोलाई में हल्का हल्का रगड़कर मृत त्वचा निकाल दें तथा हाथों को साफ पानी से धोकर पोंछ लें। Step five, nail treatment. Nails के साइड में दिखाई देने वाले क्यूटिकल्स को पुशर की सहायता से पीछे करें और क्यूटिकल्स कटर की सहायता से डेड स्किन को काट दें।
स्टेप सिक्स, मसाज। हाथों पर क्रीम लगाकर नीचे की ओर से ऊपर की ओर हाथ चलाते हुए हाथों की संपूर्ण मसाज करें। हाथों की उंगलियों से लेकर कोहनियों तक अच्छी तरह से मसाज करें। उसके बाद टॉवल से हाथों को पोंछ दें। स्टेप सेवन, नेल पॉलिश। अब क्लाइंट की पसंद के अनुसार हाथों के नाखूनों पर नेल पॉलिश लगा देनी है। मेनीक्योर के फ़ायदे। पहला, ये हाथों की सुंदरता को बढ़ाता है। दूसरा, हाथों पर झुर्रियाँ नहीं पड़ने देता है। तीसरा, यह त्वचा और नाखूनों के डिसऑर्डर से बचाता है। चौथा, यह हाथों के रक्तचाप को बढ़ाता है। पांचवा, यह हाथों के आकार को ठीक रखता है। हाथों की चमक बनी रहती है और हाथ सुंदर स्वस्थ रहते हैं तथा सर्दियों में त्वचा रूखी नहीं होती है। हाथों की समस्याओं का निवारण, हाथों की सुंदरता। पहला, दूध में नींबू का रस मिलाकर मलने से काली बाहों का सौंदर्य निखर उठता है तथा त्वचा कोमल हो जाती है। दूसरा, यदि कोहनियों पर कालख जमी हो तो उस पर कटे नींबू से मालिश करें। तीसरा, नींबू का रस तथा ग्लिसरीन मिलाकर हाथों पर मलने से हाथों का कालापन और रूखापन शीघ्र दूर हो जाता है। चौथा, बादाम रोगन में ग्लिसरीन मिलाकर मलने से हाथों की त्वचा मुलायम होती है। पांचवा, मोमबत्ती का मोम हाथों पर मलने से त्वचा मुलायम होती है। छठा, हाथों पर शहद मलने से त्वचा मुलायम होती है तथा रंग भी निखर आता है।